So hello guys, आप लोगों का स्वागत है फिर से मेरे इस बेहतरीन चैनल पर जिसका नाम है First Explained. और फाइनली मैं एक बेहतरीन मूवी लेकर आप लोगों के लिए आ चुका हूं जिसका नाम है Godzilla vs kong या फिर kong वर्सेस जिला, आप इसे कुछ भी कहकर बुला सकते हैं, सब कुछ जायज़ ही है। गाइस मैं बताना चाहूंगा कि ये एक बेहतरीन मूवी है, इसलिए एंड तक बने रहना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं हंड्रेड सब्सक्राइबर जल्दी से हिट कर सकूँ। लास्ट वीडियो पे भी मेरे हंड्रेड के करीब व्यूज थे लेकिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया। सो मैं प्लीज यही बोलना चाहूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि मुझे ये वीडियोज बनाने में काफी टाइम लग जाता है। आप इसी मूवी की से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मेरे को इस मूवी की स्क्रिप्ट प्लस एडिटिंग करने में टोटल ग्यारह घंटे से ज्यादा लग गए हैं। तो गाइस प्लीज थोड़ा सपोर्ट दिखाएं और मेरे हंड्रेड सब्सक्राइबर करने में मेरी हेल्प करें। आइए चलते हैं सीधा मूवी की तरफ। कहानी की शुरुआत में हम kong को देखते हैं जो कि एक स्कल आइलैंड के कंटेनमेंट एरिया में होता है जिसे मॉर्क ने बनाया होता है। उसके बाद हम एक लड़की से मिलते हैं जो कि सिर्फ साइन लैंग्वेज को समझती है। उसके बाद हम kong को देखते हैं जो कि इस जगह को रहना नहीं चाहता और वहाँ पे यह एक लकड़ी से इस जगह को तोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन वो इसे तोड़ नहीं पाता क्योंकि मॉर्क ने इसे काफी मजबूत बनाया होता है। उसके बाद ये लड़की अपनी माँ के पास जाकर ये सब बताती है कि kong यहाँ पर सेफ नहीं है और इस लड़की की माँ का नाम होता है एली। वो जाकर मॉर्क से बोलती है कि kong यहाँ पे सेफ नहीं है क्योंकि अगर गॉडजिला को kong मिल जाता है तो इन दोनों के बीच बहुत भयंकर लड़ाई हो जाएगी और यहाँ पर आराम से गॉडजिला kong को हरा देगा। उसके बाद मॉर्क का काम होता है कि वो kong को सेफ रखे, साथ ही साथ kong वहाँ पे खुश रहे। उसके बाद हम इस एपेक्स साइबरनिटी की, जो कि एक बहुत बड़ी कंपनी होती है जो एक खुफिया प्रोजेक्ट पर काम कर रही होती है और इसी का एक इंजीनियर होता है जिसका नाम बर्नी होता है। और वो बर्नी का मानना होता है कि ये कंपनी कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स पे काम कर रही है जो आगे इनके फ्यूचर के लिए खतरनाक साबित हो सके। उसके बाद ये अपनी ही कंपनी के खिलाफ में ब्रॉडकास्ट में आना शुरू करता है और उस ब्रॉडकास्ट को ये वीडियो टाइप में बनाया करता है और उस ब्रॉडकास्ट को मेडिसिन भी सुना करती थी। एक दिन बर्नी अपनी कंपनी के खिलाफ कुछ फाइल्स को पेन ड्राइव में कॉपी कर रहा होता है। उसके बाद हम मिलते हैं और हमें यहाँ पता चलता है कि ये एपेक्स कंपनी का हेड है। उसके बाद यहाँ पे गॉडजिला आ जाता है और इनकी कंपनी बुरी तरह से तहस नहस कर देता है। उसके बाद बर्नी ये भागने लगता है। उसके बाद इस लड़की का बाप मोनेक में ही काम करता है। उसके बाद इन दोनों में काफ़ी बातचीत होती है जिस दौरान ये सब कुछ बता देती है कि गॉडजिला ने कहाँ कहाँ पे क्या क्या तबाही मचाई। उसके बाद इसके डैड बोलते हैं कि गॉडजिला ऐसा नहीं कर सकता है और साथ ही ये बोलते हैं कि गॉडजिला ने जरूर किसी वजह से ही उनके ऊपर हमला करा होगा। उसके बाद सिन एपेक्स हेड के पास आता है और वो अपने एक डॉक्टर से मिलता है जिसका नाम नेथन नील होता है और इन दोनों में काफ़ी बातचीत होती है जिस दौरान हमें काफ़ी कुछ पता चलता है, जैसे कि हैव जिसका मतलब है होलो अर्थ एयर, जिसका काम होता है अर्थ के एक छोर से दूसरे छोर की तरफ ले जाना, वो भी अंडरग्राउंड यानी अर्थ के इंटरकोर्स से होते हुए। उसके बाद सीन मेडिसिन और उसके दोस्त जॉस के साथ आता है और वो दोनों मिलकर एपेक्स की साइबरनेट जा रहे होते हैं और उनको बस जानना होता है कि वहाँ पे खतरा किस चीज़ का है और वो वहाँ पे मिलने जा रहे होते हैं बर्नी से। अब सीन बदलकर kong पर आता है, जहाँ हम देखते हैं कि kong को ये लोग एक कैरियर में बिठाकर एक सेफ प्लेस के लिए ले जा रहे होते हैं और हमें यहाँ पे पता चलता है कि जहाँ ये लोग kong को ले जा रहे हैं वहीं पे kong के माता पिता रहा करते थे और kong का ओरिजिन भी वहीं है। उसके उसके बाद सीन रात पे आता है, जहाँ हम देखते हैं कि जिया kong के पास जा रही होती है और उसके बाद हम एक चीज समझ में आती है कि kong और ये लड़की आपस में साइन लैंग्वेज के द्वारा बातचीत करा करते थे। और और यहाँ पर हम माया नाम की लड़की से मिलते हैं जो कि जो कि यहाँ पर काम कर रही होती है। और गाइस यहाँ पे मैं आपको एक फैक्ट बताता हूँ कि इस लड़की का जो बाप होता है वो वही है जो एपेक्स का हेड है, यानी कि ये लड़की जिसका नाम माया है वो मोनेक के लिए काम करती थी। और ये लोग जब kong को ले जा रहे होते हैं तब यहाँ पे Godzilla आ जाता है और यहाँ पे इन दोनों की पहली बार आमने सामने एक फाइट होती है और इन दोनों के बीच इतनी भयंकर लड़ाई होती है कि क्या बताऊँ, मुझे तो सबसे ज़्यादा मज़ा भाई इसी सीन में आया था। लेकिन इस फाइट को Godzilla जीत जाता है और सारे टीम मिलकर Godzilla को ऐसा दिखाते हैं कि kong अब मारा जा चुका है और Godzilla वहाँ से चला जाता है। उसके बाद इन दोनों को हम देखते हैं जो कि अब बर्नी के पास पहुँच चुके हैं। उसके बाद ये लोग आपस में बातचीत करते हैं और ये पूछते हैं कि खतरा किस चीज का है। तो बर्नी यहाँ पे बताता है कि उसकी जो ये कंपनी है ये खास तरीके के प्रोजेक्ट्स पे काम कर रही है जिससे हमें आने वाले टाइम में फ्यूचर पे खतरा हो सकता है। लेकिन बर्नी को ये बात साफ साफ नहीं पता होती है। उसके बाद जब Godzilla कंपनी के ऊपर हमला कर देता है तो उसे एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टाइप में एक सर्कल दिखाई देता है। उसके बाद ये तीनों इस कंपनी को एक्सप्लोर करने में लग जाते हैं। उसके बाद इन दोनों को एक चीज मिलती है और उससे ये बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं। उसके अंदर होते हैं स्क्रैप कॉलर के अंडे, जो कि एक टेस्टिंग में एपेक्स इन अंडों को पाल रही होती है। उसके बाद इन लोगों को वही गाड़ी मिलती है हेव नाम की, जो कि एक इंटरकोर्स से दूसरे इंटरकोर्स की तरफ जाया करती है, यानी कि एक छोर से दूसरे छोर की तरफ जाया करती है। उसके बाद एपेक्स कंपनी को ये मालूम पड़ जाता है कि इनके कंपनी के अंदर कुछ घुसपैठिए घुसे हैं। उसके बाद ये तीनों मिलकर इस व्हीकल के अंदर घुस जाते हैं और एक छोर से सीधा हांगकांग की तरफ में आते हैं। और गाइस हम यहाँ पर देखते हैं कि ये लोग kong को लेकर हेलीकॉप्टर में ले जा रहे होते हैं और वो लोग फाइनली kong को लेकर एंटार्क्टिका की उस जगह पहुंच जाते हैं जहां पर kong के ओरिजिन्स थे। और गाइस हम यहाँ पे पहली बार इस जगह को देखते हैं जहाँ पर ग्रेविटी हमारी अर्थ से बिल्कुल डिफरेंट होती है। उसके बाद हम देखते हैं कि कोई अजीब सी उड़ने वाली चीजें kong के ऊपर हमला कर देती हैं और kong उन्हें बड़े आराम से हरा देता है। और हम देखते हैं कि kong को ये जगह पहले से ही मालूम होती है। उसके बाद kong एक केव की तरफ जाता है और अपना हाथ रखता है और जैसे ही kong उस पर अपना हाथ रखता है तो वो केव खुल जाती है और वो kong को आगे की तरफ पुश करती है और kong वहां से अपना हथियार एक्स को उठाता है। उसके बाद हम देखते हैं एक सिंहासन जैसी जगह पर जहां पर kong जाकर बैठ जाता है। उसके बाद हम देखते हैं कि kong को, यानी कि जो kong है वो यहाँ पहले से ही किंग बन चुका है।
उसके बाद हमें यहाँ एक फैक्ट और पता चलता है कि जो kong की एक्स है वो खास तरीके के रेडिएशन को सोख लेती है और उससे अपने लिए एक एनर्जी जनरेट करती है। और हमें यहाँ पर ये चीज़ भी क्लियर हो जाती है कि यहाँ पर ये अपने डैड के लिए काम कर रही होती है। और गाइस ये जो लड़की होती है जिसका नाम माया होता है, ये अपने डैड के लिए kong के आइलैंड से रेडिएशन को उठाकर अपने डैड के लिए भेज देती है। और हमें यहाँ पे ये फैक्ट क्लियर हो जाता है कि ये यहाँ पर अपने बाप के लिए काम कर रही होती है। और गाइस हमें यहाँ पे ये पता चलता है कि इन लोगों को इस रेडिएशन को क्यों चाहिए, मतलब उन्हें ये रेडिएशन क्यों चाहिए। और गाइस यहाँ पे मूवी का सबसे खतरनाक प्लॉट खुलता है जो कि होता है कि एपेक्स इस रेडिएशन का इस्तेमाल करके एक मेगा गॉडजिला बनाने पे काम करेगा, जिससे कि वो मेगा गॉडजिला अपने आप को चार्ज अप करेगा, यानी कि ये रेडिएशन एक खास तरीके की बैटरी का काम करेगा। उसके बाद हमें यहाँ एक चीज क्लियर हो जाती है कि शुरू से एक्चुअल में इनका प्लान यही सब था। और जो शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि बर्नी ने जो सर्कल वाला इलेक्ट्रोमैग्नेटिक देखा था वो और कुछ नहीं, वो इसी मेगा गॉडजिला की आंख होती है। उसके बाद हम देखते हैं कि ये जो इन लोगों ने गॉडजिला डुप्लीकेट बनाया है मैचा गॉडजिला, इसको गिदोरा का स्कल कंट्रोल करता है, यानी कि इस स्कल के अंदर इसे कंट्रोल किया जाता है, यानी कि एक मैकेनिकल रोबोट है। उसके बाद हम देखते हैं कि इन तीनों ने जो अंडे देखे थे वो टेस्टिंग के लिए जो ये लोग रख रखे थे अपने पास, अब वो अंडों में से कुछ बाहर आ गए हैं और इन पर हमला कर देते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि मैचा गॉडजिला इन्हें दो मिनट के अंदर बहुत बुरी तरीके से हरा देता है, वो उन्हें सिर्फ दो मिनट में हरा देता है। और यहाँ पे एपेक्स कंपनी के बारे में पता चलता है कि उनका प्लान है कि ये रोबोटिक टाइटन्स असली टाइटन्स की जगह ले लें और ये इनका शुरू से ही प्लान होता है। यहाँ पे हमें पता चलता है कि गॉडजिला ने इन पर हमला क्यों किया था। उसके बाद हांगकांग में एंट्री होती है गॉडजिला की, जो कि एपेक्स कंपनी पे हमला करने आया होता है। उसके बाद यहाँ पे गॉडजिला अपनी पूरी पावर से जमीन में एक गड्ढा बना देता है और यहाँ पर सीधा वो गड्ढा खोदते हुए kong के आइलैंड पे निकलता है। यहाँ पे kong माया को मार देता है और kong उस गड्ढे में कूद जाता है और यहाँ से सीधा होते हुए हांगकांग जा पहुंचता है। उसके बाद इस बार तो kong अपना हथियार साथ में लाया होता है और उसके बाद वो इस मूवी का सबसे बेहतरीन सीन हमें दिखाता है, जो होता है इन दोनों में खतरनाक युद्ध। इन दोनों में इतना भयंकर युद्ध होता है कि जो मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता। और इस बार kong गॉडजिला को इतनी बेरहमी से मारता है कि गॉडजिला आधा अधमरा हो जाता है और वो बहुत बुरी तरीके से इधर उधर भटकने लगता है। और उसके बाद गॉडजिला बहुत बेरहमी से हार जाता है। kong ने गॉडजिला को बहुत ही बुरी तरीके से पीटा होता है और अब सीन मुड़कर इन तीनों पे आता है जहां ये एपेक्स कंपनी के द्वारा पकड़े गए हैं। और यहाँ पे ये बात भी पता चलती है कि यहाँ पे एपेक्स कंपनी इन तीनों को अपने इरादों के बारे में बताती है। उसके बाद हम देखते हैं कि kong वर्सेस गॉडजिला एक बार फिर से फाइट शुरू हो चुकी है और यहाँ पे गॉडजिला बहुत पावर लेके इस बार फाइट बैक करता है और यहाँ पर फिर से एक बहुत खतरनाक फाइट होती है और अब गॉडजिला kong को इतनी बुरी तरीके से पीटता है कि kong अधमरा हो जाता है। वो kong को मारता नहीं है क्योंकि kong को वो मरने के लिए छोड़ देता है। अब यहाँ पर एंट्री होती है इस मैचा गॉडजिला की और यहाँ पर ये अपने ए आई पे चलने लगता है। जो बंदा इसे कंट्रोल कर रहा होता है वो शौक से मर जाता है और एपेक्स हेड भी मारा जाता है। फिर सीधा गॉडजिला से फाइट करने के लिए ये सीधा मैदान में उतरता है। उसके बाद ये गॉडजिला को बहुत मारता है। फिर सीन बदलकर kong के पास आता है जहाँ पे वही लड़की जिया kong के पास जाती है और उसको पता चलता है कि kong की हार्ट बीट कम हो रही है। उसके बाद वो अपनी एडॉप्टिव मॉम के पास जाती है और बोलती है कि kong को किसी तरीके से बचा ले। उसके बाद हम डॉक्टर नेथन नील को देखते हैं जो कि ये सब सुन रहा होता है। डॉक्टर नेथन बताते हैं कि जो व्हीकल यानी कि जो व्हीकल एक छोर से दूसरे छोर की तरफ जाती है उसमें इतनी पावर है कि वो kong को वापस से ताकतवर बना सकती है। ये लोग वैसा ही करते हैं और उसके बाद kong फिर से खड़ा हो जाता है। फिर ये लड़की उसको समझाती है कि गॉडजिला बुरा नहीं है, लेकिन जिससे वो लड़ रहा है वो गॉडजिला बहुत ज्यादा बुरा है, वो इन सबको तबाह करना चाहता है। और kong सीधा उसके पास पहुंचकर गॉडजिला को गॉडजिला और kong दोनों मिलकर इस मैचा गॉडजिला पे हमला कर देते हैं और यहाँ पर मैचा गॉडजिला और versus Kong one on one होता है। और गाइस लिटरली सही बता रहा हूँ, इस पिक्चर में गॉडजिला इतना भाई खतरनाक सा दिखाया ना कि भाई क्या बताऊं मैं। उसके बाद सीन इन तीनों पे आता है जहां ये सोचते हैं मिलकर कि इस मैचा गॉडजिला को कैसे रोके, क्योंकि ये तीनों उसके स्कल ब्रेन के अंदर होते हैं यानी उसके सिस्टम के पास होते हैं। और वहां पर ये लोग मिलकर काफी ज्यादा कोशिश करते हैं। बर्नी पासवर्ड क्रैक करने की कोशिश भी करता है लेकिन वो खुलता नहीं है, जाहिर सी बात है। लेकिन बर्नी की एक आदत होती है कि वो दारू लेके अपने साथ घूमता है, तो जो जॉश होता है वो उस दारू को लेके इसके सिस्टम के ऊपर फेंक देता है, जिससे कि ये गॉडजिला हमला नहीं कर पाता, यानी उसकी जो हमला करने की शक्ति होती है वो खत्म हो जाती है। उसके बाद kong उसको बहुत बेरहमी से पहले उसके हाथ उखाड़ता है, फिर टांगें उखाड़ता है, फिर गर्दन उखाड़ कर उसको बहुत बुरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता है। और यहाँ पे फाइनली इसकी एंडिंग हो जाती है फाइट की। उसके बाद गॉडजिला और kong एक दूसरे को आमने सामने देखते हैं और ये चीज रियलाइज करते हैं कि ये दोनों ही नेचुरल हैं और इन दोनों में कोई भी दुश्मनी नहीं है। उसके बाद दोनों एक बार बहुत तेजी से चिल्लाते हैं और अपने अपने रास्ते निकल जाते हैं। गॉडजिला पानी के द्वारा अपने जगह निकल जाता है और kong वापस से अपने आइलैंड पहुंच जाता है। और गाइज यही थी ये पूरी मूवी। गाइज मैं बताना चाहूंगा कि ये मूवी बहुत ज्यादा अच्छी थी, मैं इसका शब्दों में बयान नहीं कर सकता, ये इतनी बेस्ट मूवी है। लेकिन इसमें जो वीक मुझे पॉइंट्स लगे थे, एक हो एंडिंग का और एक इन तीनों का सीन। इन तीनों का कोई मतलब नहीं था इस पिक्चर में, जहाँ पे मेडिसिन और बर्नी का इनका कोई आपस में मतलब कोई मेल बैठ नहीं रहा था, साफ साफ मैं बताना चाहूँ तो। और उसके बाद इस मूवी में कई कई वीक प्लॉट भी हैं, जैसे कि आपके पहले गॉडजिला हमला कर देता है, फिर गॉडजिला जीतता है, फिर kong जीतता है। फाइट बहुत अच्छी है मैं मानता हूँ, लेकिन वीक्स हैं कहीं कहीं जगह पे मूवी अपने आप को वीक प्रूफ करती है। कहीं कहीं जगह तो ये एवेंजर होने तक की कोशिश करती है, बट क्या करें ये कर नहीं पाई।
लेकिन एंड the and मैं यही बोलना चाहूँगा, पिक्चर बहुत अच्छी है गाइस। अगर आपने ये पिक्चर नहीं देखी तो मैं रिकमेंड करूँगा इसे थिएटर्स में देखें, आपके पैसे पक्के वसूल होंगे जैसे मेरे हुए थे। और गाइस मैं अपने हंड्रेड सब्सक्राइबर करना चाहता हूँ, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं अपने हंड्रेड सब्सक्राइबर कर लूँ और फटाफट से आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आऊँ। गाइस इस चैनल से मुझे बहुत उम्मीद है, तो प्लीज़ मेरी हेल्प करें ताकि मैं जल्दी से जल्द अपने सब्सक्राइबर्स गेन करके आपके लिए और बेहतरीन मूवी लेके आऊँ। जब तक के लिए मिलता हूँ, गुड बाय।